Deled first year गणित का चौथा यूनिट इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है गणित शिक्षण सबके लिए। इस यूनिट के दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के इंपॉर्टेंट नोट्स इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो वीडियो आपको पूरा देखना है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। और इससे पहले के दोस्तों तीनों यूनिट हम डिस्कस कर चुके हैं, प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से यूनिट वाइज सारे वीडियोज़ देख पाएंगे। इस यूनिट का दोस्तों पहला महत्वपूर्ण प्रश्न है, गणित सबके लिए से क्या तात्पर्य है, गणित शिक्षण सबके लिए से क्या अर्थ रहता है। तो देखिए, गणित शिक्षण सबके लिए से तात्पर्य है कि पाठ्यपुस्तकों का निर्माण इस तरह से किया जाना चाहिए कि वे सभी बच्चों के लिए होना चाहिए, मतलब कि मंदबुद्धि जो बच्चे हैं उन्हें भी, उनके भी काम आए और जो प्रतिभाशाली बच्चे हैं उनके भी काम आए। इसमें सभी बच्चों को जोड़ने और सक्रिय बनाने का कार्य किया जाता है। प्रतिभाशाली बच्चों को भी उनके स्तर के अनुरूप पाठ्यक्रम होना चाहिए तथा कमजोर बच्चों को भी उन्हीं के स्तर अनुसार पाठ्य सामग्री उपलब्ध करवाई जानी चाहिए, तो वो गणित शिक्षण सबके लिए वहाँ पर रहेगा। इस तरह से आपको इसका आंसर देना है। आगे बढ़ते हैं, अगला आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है, गणित शिक्षण की भूमिका एवं महत्व का उल्लेख कीजिए। तो इसमें देखिए आपको करना है, वैदिक काल में अध्यापक केंद्रित शिक्षा थी, यह स्थान बोधकाल ब्रिटिश काल तक चलता रहा और उसके बाद में वर्तमान में जब से शिक्षा मनोविज्ञान ने अपना प्रभुत्व जमाया है तब से शिक्षा जो है बाल केंद्रित होने लगी है। और उसके बाद में वर्तमान में बाल केंद्रित शिक्षा व्यवस्था होने पर भी अध्यापक का स्थान कम नहीं हुआ है, अध्यापक यहाँ पर सर्वोपरि रहता है और शिक्षक का स्थान प्रारंभ से आज तक उच्च स्तरीय रहा है। शिक्षक को विद्यार्थियों की आवश्यकताओं, रुचियों, प्रकृतियों, क्षमताओं के बारे में पूर्ण जानकारी होनी चाहिए। तो इतना दोस्तों आपको गणित शिक्षक की भूमिका और महत्व के बारे में जानकारी रखनी है। आगे बढ़ते हैं, अगला आपके महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाला है, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित वर्ग को गणित शिक्षण में किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस क्वेश्चन को दोस्तों आपके निबंधात्मक भी पूछा जा सकता है, तो आपको देखिए कुछ पॉइंट्स के माध्यम से समझाना है। पहला तो देखिए आर्थिक समस्या, यानी कि अगर गरीब परिवार से अगर बच्चा जन्म लेता है तो वह अच्छी संस्थानों में, अच्छी कोचिंग्स में इनमें नहीं पढ़ पाता, तो इसका एक उदाहरण भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर। ऐसा माना जाता है कि गणित शिक्षण में अतिरिक्त शिक्षण की आवश्यकता होती है तो कमजोर वर्ग इसमें पिछड़ जाते हैं। और उसके बाद में अगला है सामाजिक कारण, सामाजिक रूप से वंचित परिवारों के बालकों में गणित के प्रति कठिन होने की धारणा, मतलब कि पूरे समाज में ही इस तरह की धारणा बनाई जाती है कि गणित कठिन रहता है, गणित को नहीं पढ़ना चाहिए, इस तरह की जो धारणाएं हैं पूरे समाज में बनी रहती है। तो ये सामाजिक कारण भी होता है जिसमें गणित पढ़ना बच्चा नहीं चाहता है। उसके बाद में अगला है आवश्यकताओं को नहीं समझ पाना, गणित का जो फ्यूचर है, गणित में कितना आपके स्कोप रहता है वो नहीं समझ पाते हैं, तो फिर वो गणित नहीं लेते हैं। और अगर गणित लेने के बाद में भी अगर ठीक स्कोप उनको नहीं पता होता है तो फिर वो बाद में छोड़ देते हैं। तो ये सारी दिक्कतें यहाँ पर रहती है। उसके बाद में विषय के प्रति रुचि ना होना, गणित आपने ले तो ली बट रुचि ही नहीं है तो फिर बाद में छोड़नी पड़ जाती है, तो इस तरह का आपको ध्यान रखना है। अब इसमें जरूरी नहीं है कि आपको यही सेम टू सेम आपको आंसर देना है, अगर आप मन से कर पा रहे हैं। देखिए आर्थिक समस्याओं में आप काफ़ी समस्याएं लिख सकते हैं, परिवार की आर्थिक समस्या, पैसे पैसों की दिक्कत वगैरह, ये सब आप यहाँ पर कर सकते हैं। सामाजिक कारणों में और भी कारण आप यहाँ पर जोड़ सकते हैं। तो अगर निबंधात्मक पूछा जाता है तो आप थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर लिखने की कोशिश करना, अपने मन से आप आंसर देने की कोशिश करना। थोड़े से इन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आप आसानी से अपना क्वेश्चन सोल्व कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है, वंचित वर्ग के बालकों के लिए क्या क्या प्रयास होने चाहिए? तो पहला प्रयास है अन्य बालकों की तरह ही समान अवसर व सुरक्षा उनको मिलना चाहिए। सभी को जो समान अधिकार वहाँ पर मिलने चाहिए। बालकों की आवश्यकताओं को समझते हुए काम में लेना चाहिए और शिक्षा नीति में पाठ्यक्रम ऐसा बनाया जाए कि वंचित वर्ग के बालक भी समझ सकें। उसके बाद में चौथा पॉइंट है प्रतिभाशाली बालकों को उन्हीं की आवश्यकता अनुसार पाठ्यक्रम मिलना चाहिए। और पांचवा पॉइंट है गणित क्लब व प्रयोगशालाओं का निर्माण करना चाहिए। छठा है वंचित वर्ग के लिए लाइब्रेरी आदि की सुविधा भी करवानी चाहिए। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत में विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के संदर्भ में गणित शिक्षण की स्थिति का उल्लेख करते हुए आपको उपाय बताने हैं, अगर कुछ कमियां हैं तो उनके प्रति। और इसका आंसर आपको देना है, भारत में विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा को ठीक से समझा नहीं गया है। अगर कक्षा में आंशिक अक्षम बच्चे होते हैं तो बच्चों को ध्यान में रखते हुए बहुत कम यहाँ पर काम किया जाता है। अब देखिए, एक दो अक्षम बच्चे होते हैं तो टीचर उनको पढ़ाने के योग्य नहीं रहता है। अब अंधे बच्चे हैं तो उनको कैसे पढ़ाएगा, अगर सुन नहीं पा रहे हैं तो उनको देख देख करके समझना होगा। अगर नहीं समझ पा रहा है तो टीचर उसको समझाने के लिए विशेष शिक्षकों की आवश्यकता जो होती है, उस टाइप के स्कूल भी हमारे यहाँ पर नहीं है, इंडिया में बहुत कम है, तो वो यहाँ पर उन पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो ये यहाँ पर बताया गया है। और उसमें देखिए आगे, और ऐसे बच्चे यहाँ पर कमज़ोर रह जाते हैं, जबकि भारत में सभी वर्गों को समान अधिकार प्राप्त हैं, तो इनके लिए भी अलग स्कूल यहाँ पर बनने चाहिए विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए। तो ये यहाँ पर कहा गया है। अगर आप में देखिए कमियाँ आपको पूछता है तो आपको उपाय बताने हैं कि समान व्यवहार सभी बच्चों के साथ में किया जाना चाहिए। जितना आप नॉर्मल बच्चों को ठीक तरीके से पढ़ा रहे हैं तो आपको जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, जो देख नहीं सकते, जो सुन नहीं सकते, तो उनको भी आपको उसी टाइप से, उसी माध्यम से आपको उन्हीं के लेवल में पढ़ाना है। और उसके बाद में उचित शिक्षण सामग्री उनके पास होनी चाहिए, यानी कि अगर वो देख नहीं पा रहा है तो वो पढ़ेगा कैसे, तो उसके लिए अलग ब्रेल लिपि, नेत्रहीनों के लिए जो ब्रेल लिपि जो शिक्षण सामग्री है वो उनको उपलब्ध करवानी चाहिए। और जो सुन नहीं सकता है तो उसके लिए फिर चित्रों के माध्यम से समझाया जाना चाहिए। तो इस तरह की यहाँ पर कार्य प्रणाली जो शिक्षक सामग्रियाँ हैं उनको प्रस्तुत करवाना चाहिए। और उसमें देखिए आगे सहयोग व मार्गदर्शन उनको ठीक देना चाहिए ताकि आपकी कोई भी दिक्कत ना रहे। अक्षम जो बच्चे हैं, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, उनको भी ठीक यहाँ पर शिक्षा मिल सके। इस तरह से आपको इसका आंसर देना है। अगर निबंधात्मक पूछे तो आपको अपने मन से जोड़ते हुए बड़ा सारा आंसर यहाँ पर कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, कुछ पॉइंट्स आपको इस यूनिट में ध्यान रखने हैं। पहला देखिए, आपके जॉन डीवी ने शिक्षा को त्रिमुखी प्रक्रिया बताया है, जिसमें अध्यापक, छात्र और पाठ्यक्रम तीनों शामिल होते हैं और ये त्रिमुखी प्रक्रिया इस तरह से रहती है। उसके बाद में आपको ध्यान रखना है जेंडर और गणित शिक्षा। देखिए जेंडर में आप लड़के लड़कियों का उदाहरण ले सकते हैं कि लड़कों को पढ़ने के लिए कहा जाता है और लड़कियों को कुछ क्लास पढ़ा करके ही रोक लिया जाता है। कई जगह पर तो लड़कियों को बिल्कुल भी नहीं पढ़ाते हैं। तो वो आपको यहाँ पर जेंडर में और गणित में यहाँ पर शिक्षा में आपको यहाँ पर संबंध बताते हुए आप आंसर लिख पाएंगे। जेंडर में किस तरह से भेदभाव यहाँ पर रहता है और गणित शिक्षण यहाँ पर देखिए कमजोर वर्ग नहीं पढ़ पाता है। तो ये सब जानकारी दोस्तों आपको ऑलरेडी पता है और अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप आसानी से उसका आंसर दे पाएंगे। इसीलिए दोस्तों सिर्फ हमने यहाँ पर एक पॉइंट के माध्यम से ही इसकी बात करी है और उसके बाद में NCF 2005 आपके इस यूनिट में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसका दोस्तों हमने डेडिकेटेड एक अलग से वीडियो बना रखा है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। आप वहाँ से NCF 2005 के बारे में कंप्लीट जानकारी ले पाएंगे। NCF 2005 दोस्तों आपको जरूर से याद करना है, इसका प्रवक्ता कौन है और जो बाकी जो या यशपाल समिति वगैरह के बारे में भी आपको जानकारी लेनी है तो उस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में मैंने बता रखा है। आप डिस्क्रिप्शन से जाकर के वो वीडियो जरूर से देखना। आपके देखिए काफ़ी सारे सब्जेक्टों में NCF 2005 पूछा जाता है, तो आपको जरूर से याद कर लेना है। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क इसकी फुल फॉर्म होती है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। मैंने कोशिश करी है आपको कम समय में सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता पाने की। आई होप दोस्तों आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हुए होंगे। फिर भी कोई डाउट्स रहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें, और डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है जहां से आप गणित की सारी क्लासेस देख पाएंगे। Thanks for watching this video.